Hello guys, good morning and welcome to my new vlog. तो गाइस यार सुबह का टाइम है और दूध के बाद केले खाना चाहिए और वैसे भी आज टाइम पे मिल गए, बाज़ार गए थे तो मम्मी ले आए थे। चलते हैं because mummy के हाथ में झोला रखा है तो झोला तो ले आऊँगा ताकि सिर पे वजन रखा है गाइस। तो उनके साथ मैं ही रहता था, अगर लेट बाद जाना हो तो उनको ले जाओ, कुछ खाना हो तो फिर खिलाओ, या तो फिर नहाना हो तो उनको नहलाता था और मतलब बहुत सारी उनकी हेल्प करता था यहीं। और दूसरी बात, उनके दाढ़ में यहाँ पर दर्द हो रहा था तो उनको फिर दांत के दवा खाने में ले गया, वहाँ दो बार ले गया। एक बार तो वहाँ गया तो बोले कि इनको शुगर है तो इनका शुगर का रिपोर्ट बनवाओ और शुगर टेस्ट, शुगर का लेवल देखेंगे, उसके बाद इनकी दाढ़ हो सका तो निकाल देंगे। तो फिर वहाँ से दवाई गोली दी, चेकअप वेकअप करवाया, एक्सरे करवाया, फ़ोटो खिंचवाया। फ़ोटो रहता है कुछ मुझे नहीं पता दांत के बारे में, बाकी फ़ोटो खींचा था उसका चार्ज लगा। तो इस पाँच सात सौ रुपये तो उसी दिन खर्च हो गए, वहाँ गया था तब। और दूसरी बात, अभी फिर गया था मैं उनको लेके। तो गाइस यार फाइनली मैंने रिचार्ज कर दिया है, एक सौ पचपन रुपये का रिचार्ज किया है अट्ठाईस दिन का, और उसमें दो रुपये फ़ोन पे पे चार्ज लगने लग गया प्लेटफॉर्म पे, क्या पता क्यों। हाँ तो मैं बात करता था, मैंने सोचा कि पहले रिचार्ज कर देता हूँ क्योंकि टाइम हो जाएगा बात करते करते और फिर VLOG एडिट भी करना है। इस मेरी उन्नीस तारीख से बाईस तारीख तक की छुट्टी लगी, तो वो नाना जी का रीज़न बता रहा था, तो नाना जी को लेने गया था उन्नीस तारीख को, तो फिर शाम को वहीं रुके और वहाँ रुका, तो फिर सुबह मतलब तीन एक बजे तक नाना जी को घर लेके आ गया। घर लेने के बाद उनको डायरेक्ट हॉस्पिटल लेके गया दांत के दवाखाने में। वहाँ ले जाने के बाद वहाँ चेकअप वगैरह करवाया तो सात पाँच सात सौ रुपये वहाँ खर्चे हो गए। उसके बाद लेके आया तो बोले कि इनका शुगर टेस्ट कराओ, बोले कि आज मत करवाना, कल भी मत करवाना, दो तीन दिन बाद, मतलब गोली दी थी तीन दिन की, तो वो गोली खिलाते रहे। फिर बीच में आ गया संडे, हॉस्पिटल हो गया बंद। तो फिर बाईस तारीख को ही, सॉरी तेईस तारीख को दूसरी जगह गांव में जड़ी बूटी की दवाई देते हैं, जिससे हाथ में कोई दर्द हो या फिर कोई हड्डी टूटी हो, पैर की हड्डी टूटी हो, मतलब हड्डी कहीं की भी टूटी हो, वो जो दवाई खा लेते हैं उससे हेल्प मिल जाती है। तो नाना जी का एक हाथ उठता ही नहीं है, पूरा ऐसा हो गया, मतलब उनसे उनके खुद से कंट्रोल ही हट गया वो। तो उनके लिए मैं वहाँ गया, तो वहाँ हो गया फिर पूरा दिन। तो फिर घर आए, उसके बाद बाईस तारीख को फिर मैं दवा दांत के दवा खाने में गया, वहाँ पर फिर पाँच सात सौ और कुछ ज़्यादा खर्चे हुए। मैंने तो पूरा टोटल भी नहीं करा, ऐसे कुछ अराउंड बता रहा हूँ।
तो वहाँ से लेके आया घर। अब घर आया तो डॉक्टर ने बताना कर दिया कि खाना वाना खिलाना भी मना है, थुल्ली खिलाओ, खिचड़ी खिलाओ, ये चीज़ें खिलाओ और गर्म चाय और गर्म चीज़, किसी गर्म चीज़ बंद करना है। और नाना जी बीड़ी पीते हैं तो बोले कि बीड़ी भी बंद करना है। नाना जी तो जैसे ही घर आए बोले बीड़ी पीना है, तो मैंने बोला डॉक्टर ने मना कर रखा है। तो बोले डॉक्टर तो ऐसे ही करते हैं, वैसे बीड़ी पिलाते हैं। तो उनको फिर बीड़ी पिलाई, फिर चाय ठंडी करके पिलाया, दूध पिलाया नाना जी को। और खाना तो खाने के लिए मना कर दिया था, उनकी डांट निकाल दी थी इसी रीज़न से। मैं जॉब कर रहा था, वहाँ से मुझे व्हाट्सएप पे एसएमएस आया कि भैया आज चार दिन, तीन चार दिन छुट्टी हो गई आपकी, आ, कब तक आओगे, या तो फिर परमानेंटली छुट्टी कर लो। और फिर नाना जी भी बोलने लगे कि मुझे मामा के वहीं छोड़ दो, यहाँ तुम्हारी कब तक छुट्टी लगेगी और वहीं रहूँगा अब। तो गाइस वहीं छोड़ के आया फिर बाईस तारीख को और शाम को घर आ गया, बिकॉज़ मुझे ड्यूटी जाना था, तो इस रीज़न से मैं घर आया। तो गाइस इतनी कहानी मैंने इसलिए सुनाई है कि छुट्टी का तो नाम ही नहीं है, ड्यूटी जहाँ करोगे। तो मुझे कॉलेज में भी छुट्टी चाहिए, तो बोले कि एक छुट्टी मिलेगी, दो छुट्टी मिलेगी, तीन छुट्टी। अब कॉलेज में भैया एग्ज़ाम चल रही है तो वहाँ तो छुट्टी एक दो से क्या मतलब है, अपना जो टाइम टेबल है उसके हिसाब से आप जाना ही पड़ेगा एग्ज़ाम में। तो उसमें भी सर बोले कि आपको इतनी छुट्टी नहीं दे पाऊँगा और तुम तो ऐसे ही कर रहे हो। तो उनको एक दिन टाइम टेबल दिखाया मैंने, अभी इसी नवंबर में मेरी एग्ज़ाम थी तो उसमें भी तीन एक छुट्टी लग गई थी। तो अब मेरी इच्छा हो रही है गाइस कि थोड़ी बहुत सब्जी पालक धनिया वगैरह बेच के थोड़ा बहुत खर्चा चल जाएगा, उसके बाद कॉलेज ही जाऊंगा, क्योंकि कॉलेज का भी मेरे पास टाइम है, कॉलेज कर सकता हूँ और उसके बाद फिर कहीं भी जॉब कर लेंगे अगर मिल जाती है तो। ये छोटी सी जॉब है वो भी कर रहा तो उसमें भी छुट्टी नहीं देते हैं। दूसरी बात फिर मम्मी अकेली रह जाती, बाज़ार जाती, जैसे कि अभी रात हो गई है मम्मी, फिर उस मम्मी को लेने जाऊंगा, तो मम्मी के साथ मैं रहूँगा तो थोड़ा सपोर्ट रहता है। तो मैं सोच रहा हूँ कि अब ड्यूटी छोड़ दूँ मैं। इस देर में है ना जॉब पे जैसे ही ज्वाइन हुआ मुझे ऐसा लगा कि मैं बंद गया हूँ पूरा, मतलब जो रेगुलर जाना और इस टाइम पे आना, जाना इस टाइम पे आना, सुबह जाना फिर आना, सुबह जाना फिर आना। तो गाइज़ आप सभी को पता है कि मुझे धनिया पालक नहीं मिल रहा था, इसकी रीज़न से मुझे जाना पड़ा, बहुत प्रॉब्लम आ रही थी घर में, उसी के रीज़न से जाना पड़ा, नहीं तो मैं नहीं जाता। कि गाइज़ ठीक है, जॉब ने भी थोड़ी हेल्प करी है मेरी, जैसे कि कॉलेज के एग्ज़ाम की फ़ीस वगैरह भर दी है, दूसरी बात गैस की टंकी भर भर दी थी मैंने। आपको एक VLOG में मैंने बताया था कि मैं यूनिफॉर्म ख़रीदने वाला हूँ या फिर मार्केट से लाऊंगा, तो मैंने यूनिफॉर्म बनवा ली है, तो मैं कॉलेज जब भी जाऊँगा आपको पहन के दिखाऊंगा, ठीक है। दूसरी बात, एक बात मैंने आपको और बताई थी कि मम्मी की साड़ी लाना है, तो वो गाइज़ साड़ी तो लाने के लिए मैं रेडी था, बट मम्मी रेडी नहीं हो रही, बोले कि नहीं लाना अभी पैसा लग जाएंगे, मेरे पास साड़ी बहुत सारी है, ऐसा कुछ। मैंने मम्मी को पहले ही कुछ बोल के रेडी किया था। फिर अगर मैं देखो लाने का तो मैं अभी भी ला के दे सकता हूँ, बाकी कुछ लाए ना तो सामने वाला खुश होना चाहिए, और अगर मैं ला के दूंगा तो मम्मी सोचेगी पैसा लगा के आ गया, तो इस रीज़न से मैं नहीं लाया हूँ। तो गाइस यूनिफॉर्म भी जॉब के हेल्प से लेकर आ चुका हूँ, बाकी कॉलेज की फ़ीस वगैरह भी भर दी है, तो जॉब से भी हेल्प मिली है। और सब्जी पा-, धनिया पालक नहीं मिल रहा था तो जॉब से बहुत सारी हेल्प मिली है। हाँ तो दूसरी बात गाइज़, जब मैंने यूनिफॉर्म बनवाई थी ना, उसके पहले मैंने घर के कपड़े रखे हुए थे तो उनको सिलवाने के लिए डलवा दिए, बिकॉज़ मेरे पास अभी कपड़े की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। एक दो जोड़ी है जो मैं अब मेरे पास सही से हैं, तो मैंने सोचा नहीं बनवा लेता हूँ, बिकॉज़ अभी सगाई का कुछ बात चल रहा है तो लड़की देखने जाएंगे तो वहाँ नए कपड़े पहनना ज़रूरी है। इस मम्मी ने भी बोल दिया था कि कपड़े सिलवा ले, कहीं जाएंगे तो पहनना, तो इसीलिए मैंने फिर कपड़े सिलवाने के लिए भी डाल दिया। इस मम्मी ऐसा क्यों चाहती है कि मैं साड़ी नहीं लूँ, वो इसीलिए चाहती है कि अभी गाइस मकान बनाना है, मेन तो मकान ही है जो टारगेट पे हमारा, कि गाइस पैसे की प्रॉब्लम की वजह से थोड़े पीछे रह गए। क्योंकि गाइस मकान बनाना इसलिए ज़रूरी है कि कोई भी अगर मान के चलो अगर कोई सगाई कर रहा है तो वो देखते हैं कि सही से रहने के लिए तो होना ऐसा कुछ। देखो जाहिर सी बात है, अगर अपनी भी कोई सिस्टर रहेगी या फिर अपने भी कोई परिवार की लड़की रहेगी तो अपन किसी यहाँ सगाई करेंगे तो अपन भी सोचेंगे कि अपनी बहन का या लड़की का मकान अच्छा हो, मतलब रहने के लिए ठीक ठाक व्यवस्थित हो, जिससे आगे कोई प्रॉब्लम ना आए। नहीं तो फिर मकान बनाने में ही रह जाते तो फिर आगे प्रॉब्लम आती है गाइस, उनके बच्चों को आती है। इस मम्मी का मेन टारगेट है कि मकान बना ले और सगाई हो जाए, शादी हो जाए, उसके बाद मम्मी बहुत खुश रहेगी। मम्मी को गाइस बहुत ज़्यादा टेंशन रहता है मेरा, अधिकतर मेरा, कि क्या होगा तेरा। मैं सोचता हूँ मम्मी को मैं खुश रखूँ बस। गाइस मेरी वजह से ना मम्मी बहुत ज़्यादा टेंशन में रहती है कि सगाई हो जाए, शादी हो जाए, उसके बाद मैं बेफिक्र हो जाऊँ, मतलब बहुत ज़्यादा टेंशन। मम्मी को मैं बोलता भी तो क्या बताऊँ गाइस, मैं तो बोल कि क्या टेंशन करना, किसी भी चीज़ का टेंशन मत करो। आप ही बताओ गाइस, टेंशन करने से क्या होगा? काम करेंगे तो काम होगा, टेंशन करेंगे तो अपना शरीर ख़राब होगा। तो इससे अच्छा टेंशन करो ही मत, जो हो रहा है चलने दो, बाकी काम पर ध्यान दो बस। बाकी गाइस आप सब लोग से तो मैं बहुत छोटा हूँ, और अगर कोई मेरे से छोटे भी देख रहे हैं तो ठीक है, आप लोग सभी मुझे सजेस्ट करना कि मुझे क्या करना चाहिए। मेरा ना मम्मी टेंशन मेरा करती तो मेरे मेरे को टेंशन रहता है कि ऐसा क्यों टेंशन करती है मम्मी ऐसा। गाइस अभी तो बहुत ज़्यादा बातें भी हो गई है और मैं नहीं चाहता कि अब vlog बड़ा हो और आपको देखने में बोरिंग सा लगे। तो अगर कुछ और बातें होगी तो मैं कल आपके साथ शेयर करूँगा। तो अभी खाना बनाते हैं बिकॉज़ मम्मी लेट हो जाएगी मार्केट से आने में। अगर खाना होगा तो खा लूँगा और रखा होगा तो मम्मी भी खा लेगी, अगर नहीं है तो फिर बनाते हैं। चलो देखते हैं पहले। गाइस देखो बर्तन ऐसे ही रखे हुए हैं। अब मम्मी खेत पे गई तो घर का काम नहीं हो पाता ना, तो सीधी मार्केट है, सब्जी नहीं है। दूसरी चीज़ देखते हैं, रोटी आटा रखा हुआ है गूँथ के, ये देख सकते हो। मैं रोटी बना लूँगा। बाकी इसमें देख लेते हैं, इसमें कुछ रोटी रखी है, बाकी इसको बना लेता हूँ।
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.